Hi everyone, this is Subhashish. बहुत सारे लोग मुझे बार बार पूछते हैं सर फाइव पी एम में कब यूज़ करना चाहिए एंड ऑल। मैं इन डिटेल्स में थोड़ा सा आपको बताने वाला हूँ, तब आपको समझ में आएगा, फिर हम लोग देखेंगे। आज बहुत अच्छा प्राइस पैटर्न बन रहा है दैट कि नहीं market chances are very high कि नहीं यहाँ से ये नीचे आके मार्केट अभी आपको स्ट्रॉन्ग बुलिश दिख रहा होगा, ये एक इन्वर्टेड हैमर में क्लोज करेगा। मैं इसके पीछे का रीजन एंड लॉजिक बताऊंगा, लेकिन एक पॉइंट ध्यान में रखना, एक दिन का ट्रेड या दो दिन का या पाँच दिन का एक महीने का ट्रेड कभी डिसाइड नहीं करता आप प्रॉफिटेबल होंगे या नहीं होंगे। इसलिए मैं आपको बार बार ईयर एंड में बताता हूँ कि नहीं, सो that एक दिन का वीडियो देख के आप टेम्प्ट मत हो जाना कि नहीं हाँ प्रॉफिट होता है, इस तरीके से होता है। मैं आपको लॉजिक बता रहा हूँ, सिखा रहा हूँ, समझा रहा हूँ, सो that क्या होगा जब आप लाइफ में मुझे इस तरीके से देखोगे आपको सिखाते हुए, तब आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बनेगा कि नहीं कहाँ पे ट्रेडर थोड़ा सा कॉन्फिडेंस होता है। अभी मार्केट ऑलमोस्ट टॉप पे चल रहा है, ट्वेंटी वन थाउजेंड के आसपास चल रहा है, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूँ जहाँ से ये ओपन हुआ था उसी के आसपास कहीं पे क्लोज करेगा। ओके, तो पहले हम लोग कुछ ट्रेड्स ले लेते हैं। इन दिस कंडीशन अगर हम लोग देखेंगे, लेट्स मैं सारे रिमूव कर देता हूँ एंड फ्यूचर में कुछ कुछ ट्रेड लेके छोड़ देते हैं सो that मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर पाऊँ। निफ्टी के ऊपर हम लोग ले लेते हैं। इंटेंशन ये है कि मैं आपको पहले लॉजिक बताऊं किस तरीके से फाइव पी एम में कम काम करता है एंड uh, इस तरीके से अगर हम लोग देखेंगे स्टॉप लॉस क्या लगने वाला है, one hundred twenty thirty rupees का एस एल लगने वाला है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग पाँच सौ क्वान्टिटी शॉर्ट करते हैं, ज़्यादा नहीं। ओके, सॉरी पाँच सौ क्वान्टिटी जा नहीं रहा है तो I think uh, इतना अमाउंट नहीं है, डेढ़ सौ के लिए थ्री नाइन्टी, चार लाख के आसपास कुछ क्वांटिटी, दो सौ क्वांटिटी। चलो थोड़ा डिले हुआ, which is fine, no issue. और बैंक निफ्टी थोड़ा सा देखते हैं, बैंक निफ्टी में भी एक सेलिंग का अपॉर्चुनिटी दिख रहा है और मैं आपको बोल रहा हूँ कि नहीं बैंक निफ्टी नेगेटिव या फिर इन्वर्टेड हैमर टाइप में क्लोज दे सकता है। बी ए एन के बैंक निफ्टी, बैंक निफ्टी एक बार हम लोग लगा लेते हैं। ओके, यहाँ पे मैंने लगा लिया और इसका फ्यूचर में ऑप्शंस में इसीलिए नहीं जा रहा हूँ कि नहीं आप लोगों को बस सिखाने के लिए मैं दिखा रहा हूँ, नहीं तो फिर हम लोग ऑप्शंस में जाके इन डिटेल्स में प्राइस एंड ऑल देखते हैं। तो मैं नेट टू नेट में आप लोगों को इसमें वन नाइन्टी फाइव क्वान्टिटी के लिए हम लोग को कितना पैसा लगेगा, थर्टीन लाख, तो सौ क्वान्टिटी हम लोग नाइन्टी क्वान्टिटी प्लान करते हैं। नाइन्टी क्वान्टिटी के लिए सिक्स लाख लग रहा है, तो सेवेंटी फाइव क्वान्टिटी पाँच हम लोग के पास बचा हुआ है, चार लाख अवेलेबल है, तो सिक्सटी क्वांटिटीज़ के अंदर हम लोग करते हैं। ओके, तो हम लोगों का टॉप पे एसएल रहेगा एंड हम लोग होल्ड करेंगे, कहीं ना कहीं हम लोग को फाइव पी एम में भी दिखने वाला है। ओके, तो हम लोग थोड़ा से स्क्रीन के ऊपर चले जाते हैं, इसके ऊपर ब्लैक पेज के ऊपर। तो चलो फाइव पी एम में कब यूज़ करना चाहिए। देखिए फाइव पी एम में एक ऐसा सेटअप है जहाँ पे मार्केट ओवर एक्सटेंड हो रहा है, तब हम लोग सोच रहे हैं कि नहीं रिटर्न टू मीन करेगा, रिवर्सल होगा, हम लोग सेल करेंगे यहाँ पे। ओके, तो फाइव पी एम में सेल कर रहे हैं कब, जब ओवर एक्सटेंड हो रहा है मार्केट। ये पॉइंट ध्यान में रखना। सेलिंग दो टाइप की होती है, सेलिंग दो टाइप की होती है, एक होता है प्रॉफिट बुकिंग आ जाए या फिर स्ट्रेच हो गया मार्केट नीचे आए, या फिर मार्केट नीचे आ रहा है साइडवाइज जा रहा है ब्रेकडाउन हो, या फिर ट्रेंड कंटिन्यू नीचे लोअर लो चल रहा है उसके नीचे चले। तो दो कंडीशन में हम लोग सेल कर सकते हैं। एक है मार्केट जब स्ट्रेच हो जाए उसके बाद सेल करें फाइव पी में देखकर, या फिर मार्केट जब ट्रेंडिंग चल रहा है, मार्केट लोअर लो फॉर्मेशन हो रहा है, कोई भी रेंज बनाया, ब्रेकडाउन हुआ, रेजिस्टेंस ब्रेकडाउन हुआ, हम लोग सेल करेंगे, करेक्ट। ये पॉइंट ध्यान में रखना। तो फाइव पी में कहाँ पे यूज होता है? फाइव पी में यूज होता है जब मार्केट ओवर एक्सटेंड हो चुका होता है। लोग गलती ये करते हैं फाइव पी में ना हर एक टाइम पे हर एक जगह ट्रेड करते हैं। मैंने आपको दो पॉइंट लास्ट वीडियो के अंदर एक बताया था, फाइव पी में एडवांस पॉइंट के अंदर एक बताया था, जहां पे रेजिस्टेंस हिट करता है उस एरिया पे अगर फाइव पी में यूज करेंगे ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगा। और एक पॉइंट है over extend, that means over extend मतलब क्या होता है? ओवर एक्सटेंड मतलब बायर्स को पूरा प्रॉफिट मिल जाना चाहिए, उसके बाद अगर हम लोग ये यूज करेंगे तब हम लोग को प्रॉफिटेबल हो सकता है। अभी अगर हम लोग बैंक निफ्टी में देखेंगे, एग्जाम्पल की तरह अगर मैं आपको दिखाऊं फाइव फिफ्टीन मिनट चार्ट में, आपको यहाँ पे एक रेजिस्टेंस दिख रहा होगा, ये पॉइंट पे रेजिस्टेंस दिख रहा होगा। जब मोमेंट में मार्केट नीचे फॉल हुआ हमको समझ में आ गया ये रेजिस्टेंस है। यहाँ पे फाइव पी एम में अगर मैं यूज करूंगा ये ज़्यादा काम करेगा रादर देन मार्केट स्ट्रेच होने दीजिए, या फिर इस लेवल पे कहीं पे प्लान करूंगा, यहाँ पे भले ये काम किया हो लेकिन मैं यहाँ पे ज़्यादा कॉन्फिडेंस होता हूँ। और आज अगर हम लोग देखेंगे 15 मिनट चार्ट के अंदर कंटिन्यूसली चार पांच कैंडल ये पॉजिटिव बना चुका है और एग्जैक्टली रेजिस्टेंस एरिया पे है। और ये रेजिस्टेंस एरिया इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, मार्केट 21,000 टच किया। गिफ्ट निफ्टी अगर आप लोग देख रहे होंगे या नैस्डैक देख रहे होंगे ऊपर की तरफ मूव कर रहा है और ये 21,000 टच करना जरूरी था। और 21,000 ये टच कैसे किया है, दैट्स इंपॉर्टेंट। 21,000 अगर हम लोग देखेंगे डेली चार्ट्स के अंदर अगर हम लोग देखेंगे ये कंटिन्यूस मूव करके टच किया है। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे समवेयर अराउंड 19,800 से स्ट्रेट मोमेंटम हुआ है ऊपर की तरफ। तो इस एरिया के अंदर अगर इमेजिन करो ऑलरेडी राउंड लेवल आ चुका है, 21,000 राउंड लेवल है। ये राउंड लेवल आने के बाद अगर मैं 15 ई में देख रहा हूँ, सॉरी 5 ई में देख रहा हूँ, दैट मीन स्ट्रेच हो चुका है मार्केट। स्ट्रेच होने के बाद रेजिस्टेंस कहाँ पे होगा, एक साइकोलॉजी लेवल होता है, 21,000 इज ए रेजिस्टेंस जनरली होता है क्योंकि 21,000 के ऊपर लोग कॉल पुट शॉर्ट करना प्रीफर करते हैं। और इन दिस केस 21,000 के आसपास एक नेगेटिव साइन बना चुका है, फाइव पी में भी दिख रहा है, नेगेटिव साइन भी बन चुका है। मैं यहाँ पे शॉर्ट करना प्रीफर करूंगा रादर देन जैसे यहाँ से मार्केट नीचे गिरा इस एरिया में शॉर्ट करना प्रीफर करूंगा क्योंकि रेजिस्टेंस है। अगर यहाँ पे कहीं पे दिख रहा है, इस एरिया में दिख रहा है, मैं थोड़ा सा इग्नोर करता हूँ। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। ये कभी 100% टाइम काम नहीं करता, इसके लिए इसका रिस्क टू रिवॉर्ड बढ़ा है। अगर हम लोग यहाँ पे शॉर्ट किए, मेरा टारगेट कहाँ पे है, मेरा टारगेट आज का ओपनिंग प्राइस वहां तक मेरा टारगेट है। मैंने आपको पहले से ही बता रहा हूँ आज मार्केट इन्वर्टेड हैमर टाइप में क्लोज कर सकता है, चांसेस आर वेरी हाई, क्योंकि मार्केट ने एक साइन दिखा दिया है। ट्रेडर्स क्लब के अंदर भी हम लोग डिस्कशन कर रहे थे, यहाँ पे मार्केट ने एक साइन दिखा चुका है। मार्केट अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे एक साइन दिखा चुका है, सेलर आ रहे हैं, तो इतना ईजिली और ब्रेकआउट नहीं देगा। न्यूज आ चुके हैं, सब चीजें आ चुका है मार्केट के अंदर। अभी मार्केट प्राइस एक्शन काम करेगा। प्राइस एक्शन मतलब मार्केट गया, रेजिस्टेंस हिट किया, क्योंकि न्यूज के टाइम पे प्राइस एक्शन काम नहीं करता, टेक्निकल काम नहीं करता, लेकिन जब एक बार न्यूज सेटल हो जाता है उसके बाद ये गया, रेजिस्टेंस हिट किया, उसके बाद यहाँ पे ये कंटिन्यूस मूव में किया। अगर मार्केट इमेजिन करो मार्केट यहाँ से ऊपर जाता, एक पुल बैक देता, फिर ऊपर गया, यहाँ पे हॉल्ट करता कुछ टाइम, फिर ब्रेकआउट दिया, तब ये सस्टेनेबल हम लोग मान सकते थे, हाँ ये थोड़ा सा सस्टेन कर सकता है। लेकिन चार पांच कैंडल इसे कंटिन्यू किया है तो चांसेस आर वेरी हाई यहाँ से ये अगर रेजिस्टेंस हिट किया है, ट्वेंटी थाउजेंड ऑलरेडी हिट हो चुका है और निफ्टी ऊपर की तरफ मूव कर रहा है, बैंक निफ्टी पुल नहीं हो पा रहा है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे सेलर हो सक सेलिंग आ सकता है और एक इन्वर्टेड हैमर टाइप कैंडल में क्लोज हो सकता है। इसके लिए मैंने यहाँ पे शॉर्ट किया और आपके सामने ही समय अराउंड सात सौ चालीस दो सौ रुपये का हम लोग के आसपास लॉसेस हो रहा है। हम लोग इसको होल्ड करेंगे, डे एंड तक देखेंगे, इधर it will going to be stop loss और हम लोगों को फिर टारगेट मिलेगा आज का दिन का जो हम लोग का टारगेट है। निफ्टी थोड़ा सा लेट हो गया, लेट क्यों मैं आपको बोल रहा क्योंकि आपको बताते बताते मतलब कैमरा ऑन करते करते थोड़ा लेट हुआ, बट फाइन, कोई इशू नहीं, कुछ बड़ा रिस्क नहीं है। यहाँ पे हम लोगों का स्टॉप लॉस रहेगा और हम लोगों ने शॉर्ट किया है और हम लोगों का टारगेट समय अराउंड twenty one thousand forty minimum होना चाहिए और उसके बाद होगा तो इसको होल्ड भी कर सकते हैं अगर डे एंड तक यहाँ पे बना रहा। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। तो ये रूल हमेशा लिख लेना, हमेशा एक पॉइंट ध्यान में रखना, जब भी मार्केट में स्ट्रेच हो चुका होता है, मतलब बायर्स को ऑलरेडी पैसा मिल चुका होता है, तब फाइव पी एम में बहुत अच्छा काम करता है और एक रेजिस्टेंस मिल जाए। रेजिस्टेंस मतलब क्या होता है, जब फर्स्ट टाइम रेजिस्टेंस होता है, ये वाले इतना ब्यूटीफुल दिख नहीं रहा है। अभी इमेजिन करो मार्केट अगर यहाँ से फॉल करता है, इसके नीचे आता है और अगर दो तीन दिन के बाद यहाँ पे फिर से ही जाता है, दैट मीन्स ये एक रेजिस्टेंस लेवल बन चुका है। यहाँ पे अगर कोई फाइव पी एम में मिलेगा तो कॉन्फिडेंस के साथ हम लोग प्लान कर सकते हैं। द मोमेंट जहाँ से ये रिवर्सल आया है, फर्स्ट टाइम हिट कर रहा है, तो चांसेस है वहाँ पे हम लोग को एक रिवर्सल ट्रेड मिल सकता है, एक अच्छा हम लोगों को वहाँ पे प्रॉफिट हो सकता है। तो दो कंडीशन में याद रखना, selling always price action low low formation में होता है या फिर रेंज बना ब्रेकडाउन हुआ उस फॉर्मेशन में होता है। और एक हम लोग प्लान करते हैं कि नहीं हाँ अगर मार्केट ओवर एक्सटेंड हो चुका है तब सेल करें। तो that means against the trend जब भी आप ट्रेड कर रहे हो मेक श्योर करना क्वांटिटी आपका कम होना चाहिए, और सॉरी स्टॉप लॉस आपका कम होना चाहिए। सो दैट क्या होगा, अगर स्टॉप लॉस हिट भी होता है तो आपको कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए क्योंकि स्टॉप लॉस कम रहेगा। लेकिन अगर टॉप से रिटर्न आता है तो आपका टारगेट बड़ा होना चाहिए। सो दैट क्या होगा, दैट मीन्स एक ओवर एक्सटेंड हो चुका था मार्केट, अगर वहाँ पे टॉप में आपने कैप्चर किया है तो टारगेट अगर बड़ा रखोगे तो आपको बड़ा प्रॉफिट मिल सकता है क्योंकि आपने मार्केट का टॉप कैप्चर किया है। तो इसके लिए यहाँ पे minimum one is to four, one is to five का मैं टारगेट प्लान करता हूँ। और इन दिस केस अगर हम लोग देखेंगे निफ्टी में ज़्यादा टारगेट दिख नहीं रहा है क्योंकि निफ्टी मार्केट में फ्यूचर में ज़्यादा कुछ मूव नहीं किया है। अगर ये यहाँ से फॉल होता है, एक सिंगल कैंडल का हम लोग का एसएल है, यहाँ से फॉल होता है तो ट्वेंटी वन थाउजेंड के आसपास है, twenty one thousand twenty which is more than one is to three, one is to four के आसपास हम लोग का टारगेट रहेगा और हम लोग इसको होल्ड करेंगे। एंड बैंक निफ्टी अगर हम लोग देखेंगे, हम लोग का टारगेट थोड़ा सा बियॉन्ड फोर्टी सेवन थाउजेंड के नीचे होना चाहिए।
पचास साठ पॉइंट या फिर निफ्टी में बीस तीस पॉइंट नीचे मैंने शॉर्ट किया है क्योंकि थोड़ा सा लेट हो गए, लेकिन कोई इशू नहीं है, हम लोग इसको होल्ड करके रखेंगे क्योंकि मार्केट के अंदर जो यूफोरिया था अभी आज वो यूफोरिया चला है, ट्वेंटी वन थाउजेंड क्रॉस कर गया, ट्वेंटी वन थाउजेंड बहुत सारे लोग बाई करेंगे, लेकिन आपको ये समझ में आना चाहिए नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड से भी कुछ लोग परचेस करके रखे होंगे और जिस तरीके से मार्केट मूव कर रहा है कुछ खास प्रॉफिट बुकिंग दिख नहीं रहा है, तो today can be the date कि नहीं जहाँ पे हम लोग को एक नेगेटिव सिनेरियो यहाँ पे मार्केट दिखा है, इन्वर्टेड हैमर में ये क्लोज करे, इस तरीके का कुछ कैंडल में क्लोज करे, फिर उसके बाद एक प्रॉफिट बुकिंग आए। तो इस तरीके से मैंने प्लान किया है कि नहीं, हाँ जहाँ पे कम रिस्क दिख रहा है, रिस्क कम दिख रहा है, हम लोग प्लान ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, रिवर्सल आ जाएगा, एसएलएट होगा, लेकिन चांसेस आर वेरी हाई कि नहीं अगर ये नीचे आता है तो हम लोग को प्रॉफिट हो सकता है। तो अंडरस्टैंड द मार्केट बिहेवियर, ये डिपेंड नहीं करता है कि नहीं आप अपमूव जब हुआ अदानी स्टॉक्स बहुत अच्छे परफॉर्म किए, मूव किए, लेकिन अदानी स्टॉक जब रिटर्न आए, टॉप से जब रिटर्न आए, हम लोग उसको कैप्चर किए क्योंकि वो हमारे सेटअप के हिसाब से था। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा किस तरीके से होता है। अभी बस हम लोग को वेट करना है एंड सिनेरियो देखते हैं किस तरीके से प्लान होता है। अभी नेट टू नेट के अंदर ग्यारह रुपये बारह रुपये के आसपास, सत्ताईस रुपये इस तरीके का लॉस प्रॉफिट चल रहा है, सौ रुपये के आसपास अभी चल रहा है। अभी वेट करते हैं हम लोग किस तरीके से ये प्लान होता है। दोनों जगह पे मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ, स्क्रीन लगा लेता हूँ और इसके अंदर हम लोग देखते हैं। यहाँ पे ट्रेड मैनेज करना थोड़ा सा ईजी रहता है, इसके लिए मैं प्लेटफॉर्म यूज़ करता हूँ और Fyers का प्लेटफॉर्म है एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग देख सकते हो अगर आपको इंटरेस्टिंग लगता है तो। अभी वेट करते हैं सिक्सटीन हंड्रेड सेवनटीन हंड्रेड ये एक कैंडल का एसएल, फिर हम लोगों का वेट। अभी ट्वेंटी थ्री हंड्रेड लॉसेज चल रहा है, ट्वेंटी फोर हंड्रेड, फिर मैं अपडेट करता हूँ किस तरीके से ये हुआ एंड द एंड में। तो अभी अगर हम लोग देखेंगे ग्यारह पाँच हुआ है, विद इन फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट हम लोग को समय अराउंड नाइनटीन थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड प्रॉफिट दिख रहा है। और मैंने बस फ्यूचर में ट्रेड लिया था और मैंने आपको लॉजिक पहले बताया किस तरीके से रिवर्सल आ सकता है, क्योंकि बार बार मैं एक पॉइंट आपको बताता हूँ, स्ट्रेच के बाद अगर फाइव पी एम यूज़ कर रहे हो वो ज़्यादा प्रॉफिटेबल हो सकता है। और आज सबसे ज़्यादा टर्न अराउंड पॉइंट कहाँ पे दिख रहा था, ट्वेंटी वन थाउजेंड। बहुत टाइम से लोगों को लगता है ट्वेंटी वन थाउजेंड क्रॉस होगा, फिर ट्वेंटी टू थाउजेंड जाएगा, फिर ऊपर की तरफ जाएगा, फिर मार्केट ऊपर मूव करेगा, लेकिन मार्केट 19,800 से जा चुका है। जितने लोग बायर्स हैं उन लोग को अच्छा खासा प्रॉफिट मिल चुका है। और प्रॉफिट बुकिंग के लिए अच्छा सिनेरियो इसलिए दिख रहा था क्योंकि बैंक निफ्टी सपोर्ट नहीं कर रहा है। बैंक निफ्टी में हेवी कॉल्स राइटिंग हो रहे हैं, यहाँ से कंटिन्यूसली शॉर्ट आ रहा है। तो ये जब कंटिन्यूस मूव किया रेजिस्टेंस एरिया पे, फिर हम लोगों ने फाइव पी एम में देख के शॉर्ट किया, twenty two thousand profit almost timing से ही होना चाहिए। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि नहीं एज ए ऑप्शन मतलब as a trader you should be very patience, wait करना चाहिए। और अगर अभी हम लोग डेली चार्ट देखेंगे आपको समझ में आ रहा होगा किस तरीके से इसको हम लोग होल्ड करने वाले हैं अभी, क्योंकि ये मे भी हो सकता है पोजिशनल में कन्वर्ट हो जाए। देख रहे हो मैजिक अभी किस तरीके से ये इन्वर्टेड हैमर में कन्वर्ट हो चुका है। जब हम लोग डिस्कस कर रहे थे मॉर्निंग के अंदर आधा घंटे या एक घंटे पहले यहाँ पे ट्रेड कर रहा था। आप सोच रहे हो किस तरीके से प्राइस एक्शन रीड होता है, तो ट्रेडर तभी बन सकता है। देखो इन्वेस्टर तभी बनता है जब फ्यूचर में प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि नहीं हाँ किस तरीके से प्राइस रीड होगा या फिर किस तरीके से बिजनेस चेंज होगा, वो आपका फ्यूचर हो गया। अगर आपको ट्रेडर बनना है तो आपको प्राइस को सही से रीड करना आना चाहिए। और this is one of example. Hit the like button अगर आने वाले टाइम में आपको ऐसे कुछ वीडियोस चाहिए जो कि थोड़े से अलग हो और आपको सीखने के लिए बहुत सारे चीज़ें मिले। ये मत सोचना है कि नहीं एक दिन देखकर हाँ हम भी ट्रेडिंग कर लेते हैं, बहुत ईजी है। ये इतना ईजी नहीं है, ये सब प्रैक्टिस है, कंटिन्यूसली मोमेंटम है। इसलिए मैं बोलता हूँ कि नहीं, मैं पहले इंट्राडे में ट्रेड प्लान कर लेता हूँ और उसके बाद फिर इसको पोजिशनल में भी कन्वर्ट कर सकता हूँ। इन दिस केस हम लोग का जो टारगेट था वो आ चुका है पच्चीस हज़ार, चौबीस हज़ार, ये हम लोग का टारगेट था। मैंने बस ट्रेड देखा, ट्रेड ले लिया, ये नहीं सोचा कि कितना मिलेगा, कितना प्रॉफिट होगा, लेकिन एक अच्छा खासा हम लोग को मिल चुका है। अभी थोड़ा सा वेट करते हैं। तो अभी मार्केट हो चुका है, हम लोग का टाइमिंग टू ओ क्लॉक के आसपास हो चुका है। फॉर द रिकॉर्ड मैं इसको क्लोज कर दे रहा हूँ, सो that क्या है ना हम लोग को एक अच्छा खासा प्रॉफिट, ये थर्टी फोर थर्टी फाइव उससे ज़्यादा ही था, लेकिन जैसे मैंने बोला एम टू एम के ऊपर फोकस नहीं रखेंगे। हम लोग का प्लान ऑफ एक्शन था कि नहीं हाँ आज मार्केट नीचे की तरफ आ सकता है, एक इन्वर्टेड हैमर हो सकता है। जब मार्केट यहाँ चल रहा था उस टाइम पे ही मैंने आपको बता रहा था कि नहीं मार्केट एक इन्वर्टेड हैमर टाइप बना सकता है। डेली चार्ट्स के अंदर अगर देखेंगे अभी आपको दिख रहा होगा कि नहीं ये कैसे हुआ। और ये तो देखो जैसे अभी बना था right, it can convert it to easily position, मतलब पोजिशनल भी, क्योंकि तीन दिन यहाँ पे वेट किया है तो हो सकता है कि नहीं यहाँ से थोड़ा सा नीचे की तरफ और पुल हो, लेकिन अभी भी एक घंटा और बाकी है। तो हम लोगों को जो प्लान था कि नहीं एक इन्वर्टेड हैमर बनाएगा, ये बना चुका है, तो हम लोगों ने उसके लिए निकाल दिया। लेकिन इंटेंशन ये था कि नहीं पहले मॉर्निंग आवर में कहाँ पे फाइव पी एम में ट्रेड करना चाहिए, ये भी इन्वर्टेड हैमर टाइप बन रहा है। ऑलमोस्ट जब नीचे की तरफ लो लगा होगा तो हम लोग जैसे प्लान किए थे यहाँ पे इन्वर्टेड हैमर टाइप बना। हिट द लाइक बटन अगर आपको आने वाले टाइम में इस तरीके से और वीडियो चाहिए, सो दैट मैं ट्राई करूँगा, जब भी मुझे कॉन्सेप्ट दिखेगा फ्राइडे के दिन स्पेशली मैं ट्राई करूँगा कि नहीं आप लोगों के लिए कुछ वीडियो बना के दूँ। फर्स्ट थिंग फाइव पी एम में कब यूज करना चाहिए, पहले मैंने आपको बताया आज फाइव पी एम में अच्छा काम किया होगा। क्यों? क्योंकि पहले ये स्ट्रेच हो चुका है। पहले मैंने एक पॉइंट बताया, मार्केट जब भी स्ट्रेच हो चुका होता है वहाँ पे फाइव पी एम में ज़्यादा अच्छा काम करता है। तो दो पॉइंट आपको यहाँ पे याद रखना है और एक बार मैं बता देता हूँ, ट्रेंड रिवर्सल जब भी आप प्लान कर रहे हो तो मेक श्योर करना फर्स्ट एक स्ट्रेच आ जाने दीजिए। फर्स्ट पुल बैक में आपको एम पैटर्न चाहिए, जैसे यहाँ पे मार्केट बना एम पैटर्न बना, तो दैट मीन्स कहीं ना कहीं मार्केट थोड़ा सा सेंटिमेंट लूज कर चुका है या फिर जो बाइंग का मोमेंटम था वो लूज कर चुका है। फिर उसके बाद आज का जैसा मोमेंटम था, आज बस निफ्टी 21,000 टच करने के लिए गया था, 21,000 टच किया, रेजिस्टेंस लेवल था और कंटिन्यूस मोमेंटम में ब्रेक कर रहा है। इंपॉर्टेंट लेवल है, मतलब स्लो एंड स्टडी ब्रेक करना चाहिए। जैसे आपको याद होगा निफ्टी एक असेंडिंग ट्रायंगल बनाया था, फिर ब्रेकआउट दिया, इंपॉर्टेंट लेवल था, ब्रेकआउट उस तरीके से होता है। फिर एक कंटिन्यूस मोमेंटम था, यहाँ पे हम लोगों ने टॉप में फिर एक रेजिस्टेंस पे हम लोगों ने फाइव पी एम में शॉर्ट किया। अगर फर्स्ट टाइम कहीं पे रेजिस्टेंस में आ रहा है वहां पे भी आप फाइव पी एम में यूज कर सकते हो। और एक पॉइंट ये है, अगर मार्केट लेट से कंटिन्यूसली लोअर लो फॉर्मेशन हो रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है, वहां पे आप लोगों को टारगेट वन इस टू टू भी चलेगा। लेकिन जब भी आप ट्रेंड रिवर्सल का बात कर रहे हो वहां पे मिनिमम आपको target one is to three, one is to four, one is to five चाहिए। इन दिस केस हम लोगों ने कुछ नहीं तो और बैंक निफ्टी के अंदर वन इस टू थ्री से ज़्यादा कैप्चर किए होंगे। और निफ्टी के अंदर हम लोग देखेंगे more than one is to six हम लोगों ने पूरा टॉप पे शॉर्ट करके बैठे थे और यहाँ से more than one is to four five capture किए होंगे। तो बस यही होता है कि नहीं, जब भी आप अगेंस्ट द ट्रेंड ट्रेड कर रहे हो, फाइव पी में ट्रेड कर रहे हो, अगर टॉप में शॉर्ट मिल चुका है twenty one thousand exactly resistance की तरह काम किया, जैसे मॉर्निंग से डिस्कशन कर रहे थे, इन्वर्टेड हैमर टाइप भी कैंडल बनाया और यहाँ पे हम लोग को वन इस टू फोर या वन इस टू फाइव टाइप मिल गया। हाँ, तो चलिए मैं वीडियो को एंड करता हूँ। आई होप आपको अच्छा लगा होगा। और एक बार डिस्क्लेमर बता देता हूँ, देखो एक ट्रेडिंग सेशन से या फिर एक लाइव ट्रेड से ये मत सोच लेना कि हाँ ये बहुत ईजी है, ये ईजी नहीं है, कंटिन्यूस प्रैक्टिस आपको करना पड़ेगा। 21,000 एक इंपॉर्टेंट लेवल था, राउंड लेवल था और ब्रेकआउट कंटिन्यूसली मोमेंटम में जा रहा था। बैंक निफ्टी अपने आप को होल्ड कर रहा है, प्रीवियस जहां से स्विंग बनाया था बैंक निफ्टी उसके अंदर ही ट्रेड कर रहा है, निफ्टी ऊपर की तरफ मूव कर रहा है। तो हम लोगों ने बस ये देखा कि नहीं अगर 21,000 यहाँ से हिट करता है ये क्लोजिंग प्राइस तक मार्केट आ सकता है और इन्वर्टेड हैमर टाइप बना सकता है। रिस्क टू रिवॉर्ड अच्छा दिखा, मनी मैनेजमेंट अच्छा दिखा, तब जाकर हम लोगों ने इसको ट्रेड लिया। आई होप ये सारे आपका अलाइंड होने के बाद ही एक ट्रेड बनता है। आई होप आपको कुछ सीखने मिला होगा। अभी के लिए फ्रेंड्स इतना ही। वीडियो चला like and share friends, thank you.